नमस्कार दोस्तों, मैं हूं रोशन और आप देख रहे हैं GK Affairs यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस चैनल पे आपको प्रीवियस ईयर पेपर का डिस्कशन मिल जाता है, तो जरूर इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। दोस्तों, आज हम जो पेपर डिस्कस करेंगे वो है DFCCIL में जो पेपर हुआ था एग्जीक्यूटिव Mechanical का। दोस्तों, पेपर कब हुआ था? 28 सितंबर 2021 को फर्स्ट शिफ्ट में पेपर हुआ था एग्जीक्यूटिव Mechanical का। इसमें जनरल नॉलेज के जितने भी प्रश्न पूछे गए थे सभी को एक एक करके डिस्कस करेंगे। बस आपका काम बचा है कि आप लोग अपना नोट साथ में बनाते चलिए, रिवाइज करते चलिए। pdf चाहिए तो आप हमारे telegram चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और आपके पास भी देखिए कुछ question paper होते हैं तो gkaffairs25@gmail.com पर भेज सकते हैं, ताकि उसको हम यहाँ पर डिस्कस कर सकें। तो देखिए, इतने पेपर मैंने डिस्कस कर चुके हैं, उसके बाद 2021 का भी बहुत सारे पेपर डिस्कस कर चुके हैं, पूरे पेपर हम डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, आप लोग जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो देखिए, पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में कोरोना वायरस का जब टीका लगना शुरू हुआ था तो पहले व्यक्ति कौन थे जिनको कोरोना वायरस का टीका लगा था? तो सिंपल सा क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो देखिए, ए है मनीष कुमार, तो करेक्ट आंसर इसका बी होगा, मनीष कुमार इसका सही उत्तर होगा। अब मनीष कुमार देखिए एक स्वच्छता कर्मचारी थे, यानी कि सैनिटेशन वर्कर थे। कहाँ के? तो एम्स दिल्ली में काम करते थे। एम्स दिल्ली में, यानी कि All India Institute of Medical Science Delhi में जो है उसमें सैनिटेशन वर्कर के रूप में एक काम कर रहे थे। इनको 16 जनवरी, देखिए 16 जनवरी को पहला टीका लगा था, 16 जनवरी 2021 को। तो ध्यान रखिएगा, 16 जनवरी 2021 को पहला टीका लगा था। तो इसमें मनीष कुमार जी को पहला टीका लगाया गया था कोरोना वायरस का। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा। और बेसिकली दो तरह के जो है वैक्सीन जो है लगाए गए थे, कोविशील्ड और कोविशील्ड और एक और वैक्सीन का नाम मैं भूल रहा हूँ, कोविशील्ड और ध्यान रखिएगा, तो उस वैक्सीन को भी आप लोग याद रख लीजिएगा। उसका देखिए क्वेश्चन है कि मिसाओ ओकावा को दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में पहचाना गया है, तो 117 वर्ष की आयु में उनका निधन हो गया, वो कहाँ से थी? तो देखिए नाम से ही पता चल रहा है, मिसाओ ओकावा। तो मिसाओ ओकावा दुनिया के सबसे बुजुर्ग व्यक्ति के रूप में, तो ये जापान की थी। करेक्ट आंसर यहाँ पर जापान होगा। 117 वर्ष की आयु में, सोच सकते हैं 117 वर्ष की आयु तक इन्होंने जो है जीवित रही और ये महिला थी। ध्यान रखिएगा, मिसाओ ओकावा जो कि एक महिला थी, जापान की थी, 117 वर्ष की उम्र में इनका देहांत हुआ और इन्होंने जो है Guinness book of world record में भी इन्होंने अपना नाम दर्ज करवाया। तो करेक्ट आंसर बी होगा, जापान सही उत्तर होगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि पार्ट 20 भारतीय संविधान का किससे रिलेटेड है? तो देखिए भारतीय संविधान में 22 भाग है, तो ध्यान रखिएगा 22 भाग है। इसमें जो है आपको ध्यान रखना है कि 20वां जो भाग है, 20वां भाग है वो संविधान में संशोधन से संबंधित है, तो अमेंडमेंट ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन से संबंधित है। करेक्ट आंसर इसका ए होगा, संविधान में संशोधन से संबंधित है जो यहाँ पर 20वां भाग, 20वां भाग और अनुच्छेद इससे संबंधित है 368।
यानी कि सब भारतीय संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में जिक्र है कि हम संविधान में जो है संशोधन कर सकते हैं। और इमरजेंसी प्रोविज़न की हम बात करते हैं तो तीन सौ बावन से लेकर तीन सौ साठ तक है। तीन सौ अगर हम बावन की बात करते हैं तो नेशनल इमरजेंसी है। तीन सौ छप्पन आर्टिकल की बात करते हैं तो प्रेसिडेंट रूल से है, यानी कि राष्ट्रपति शासन से है। तीन सौ साठ अनुच्छेद की बात करते हैं तो यहाँ पर वित्तीय आपातकाल की बात करता है और ये पार्ट अट्ठारह में है। तो अट्ठारह पार्ट में जो है ध्यान रखिएगा, अट्ठारह पार्ट में जो है यहाँ पर फाइनेंस, यहाँ पर इमरजेंसी की बात की गई है, आपातकाल की प्रावधान की बात की गई है। उसके बाद हम पार्ट पंद्रह की बात करते हैं तो देखिए यहाँ पर पार्ट पंद्रह की बात करते हैं तो अनुच्छेद तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस ए तक है, तीन सौ चौबीस से लेकर तीन सौ उनतीस ए तक है, जो कि यहाँ पर बात करता है किससे, तो इलेक्शन से बात करता है। तो इसमें जो है इलेक्शन की बात की गई है तो पार्ट पंद्रह में इलेक्शन कमीशन से संबंधित है। उसके बाद पार्ट सत्रह है ऑफिशियल लैंग्वेज, जो कि तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ तैंतालीस से लेके तीन सौ इक्यावन तक ऑफिशियल लैंग्वेज की बात की गई है भारत में, तो ये पार्ट सत्रह में है। तो देखिए आंसर इसका तो ए सही होगा, ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्वेश्चन है कि जनवरी दो हज़ार इक्कीस में बात की गई थी केंद्र सरकार के द्वारा कि सुभाष चंद्र बोस की जयंती को जो है एक दिवस के रूप में मनाने की बात की गई थी, तो वो दिवस जो है कौन था और कब, तो तेईस जनवरी को उनका जन्म दिवस के रूप में जो है मनाते हैं और उनको उसको पराक्रम दिवस के रूप में मनाने की बात की गई थी। तो पराक्रम दिवस इसका सही उत्तर होगा, ध्यान रखिएगा पराक्रम दिवस के रूप में तेईस जनवरी को सुभाष चंद्र बोस की जयंती के रूप में हम लोग मनाते हैं। उसका देखिए क्वेश्चन है यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट यहाँ पर स्मारक है, तो उसमें जो है सही युग्म आपको बताना है। तो देखिए इंडिया गेट, चप्पे छप्पे लोग जानते हैं, बच्चे बच्चे लोग जानते हैं कि इंडिया गेट कहाँ पर है, तो दिल्ली में है, लेकिन यहाँ पर महाराष्ट्र दिया तो गलत हो गया। गेटवे ऑफ इंडिया इसमें थोड़ा सा आप नहीं जानते हैं, तो गेटवे ऑफ इंडिया है मुंबई में। तो देखिए दोनों यहाँ पर उल्टा दिया हुआ है, तो इसका करेक्ट उत्तर होगा सी, ना तो एक और ना ही दो। तो करेक्ट आंसर यहाँ पर गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई महाराष्ट्र में है और इंडिया गेट दिल्ली में है, तो इसको जरूर ध्यान रखिएगा। तो यहाँ पर अब देखिए गेटवे ऑफ इंडिया जो बना मुंबई उन्नीस सौ चौबीस में बना था, उन्नीस सौ चौबीस में बना था, ये भी आपको ध्यान रख लीजिएगा। और देखिए ये स्मारक बनाया गया था जो किंग जॉर्ज पंथम पंचम, किंग जॉर्ज पंचम और रानी विक्टोरिया आई थी, उसके याद में जो है ये आपको गेटवे ऑफ इंडिया जो है बनाया गया था, तो ध्यान रख लीजिएगा। उसके देखिए क्वेश्चन है कि कामी रीता शेरपा ने माउंट एवरेस्ट पर अपनी पच्चीसवीं चढ़ाई के साथ नया रिकॉर्ड बनाया है। तो देखिए पच्चीसवीं नहीं, अब उनकी अट्ठाईसवीं जो है हो चुकी है। जब एग्जाम हुआ था उस समय पच्चीसवीं जो है चढ़ाई की थी, अब अट्ठाईसवीं चढ़ाई हो चुकी है इनकी, तो ध्यान रखिएगा अब अट्ठाईसवीं चढ़ाई है तो नेपाल की है। तो नेपाल की कामी रीता शेरपा जो है माउंट एवरेस्ट पर अट्ठाईसवीं बार चढ़ाई के साथ एक नया रिकॉर्ड बनाया है, तो वो नेपाल की है, ध्यान रखिएगा नेपाल की है। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जानवरों को कितने समूहों में बांटा गया है, तो यानी कि जो जानवर हैं, जो एनिमल किंगडम है, उसको दस भागों में बांटा गया है, तो दस ग्रुप में बांटा गया है। जैसे कि कुछ एग्जांपल देता हूँ, जैसे नाम सुने होंगे जो फाइलम है, इसको फाइलम के रूप में बोलते हैं, तो जैसे पोरीफेरा हो गया, एनालिडा हो गया, मोलस्का हो गया, तो ये सब जो है एनिमल किंगडम है, तो उसको फाइलम बोलते हैं। तो कुल मिलाकर दस जो है ग्रुप में बांटा गया है, तो इसका करेक्ट आंसर होगा सी दस। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि ब्रह्म समाज की स्थापना कब हुई थी। तो देखिए ब्रह्म समाज की स्थापना सबसे पहले ध्यान रखना है कि राजा राम मोहन राय के द्वारा हुआ था। राजा राम मोहन राय के द्वारा 1828 में किया गया था। तो करेक्ट आंसर इसका बी होगा। 1828 में राजा राम मोहन राय के प्रयासों से ब्रह्म समाज की स्थापना की गई थी। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महात्मा गांधी जो सीरीज की नोट है बीस रुपये के नोट, उसकी आकार क्या है? तो दोस्तों आकार उसका जरूर ध्यान रखना है। तो आंसर होगा एक सौ उनतीस मिलीमीटर गुने तिरसठ मिलीमीटर। तो करेक्ट आंसर इसका ए होगा। अब देखिए जो सभी नोट है उसको एक बार देख लीजिए। तो देखिए दस रुपये के जो नोट है वो एक सौ तेईस गुने तिरसठ है, जिसपे जो है सन टेम्पल कोणार्क का यहाँ पर बैक साइड में है और चॉकलेट ब्राउन कलर का उसका रंग है। बीस रुपये का जो है एक सौ उनतीस इंटू इंटू तिरसठ एम एम का साइज है, एलोरा केव इस पर अंकित है और ग्रीनिश येलो कलर का है। उसके देखिए पचास रुपये का जो नोट है एक सौ पैंतीस इंटू छियासठ एम एम का है, इस पर हम्पी विथ चैरियट का यहाँ पर बैक साइड में बना हुआ है और फ्लोरोसेंट ब्लू कलर का है। उसके देखिए सौ रुपये पे है एक सौ बयालीस इंटू छियासठ एम एम का और रानी की वाव है और लेवेंडर कलर का है। दो सौ रुपये के नोट की बात करते हैं तो एक सौ छियालीस इंटू छियासठ एम एम का है और इस पर सांची का स्तूप बना हुआ है, ब्राइट येलो कलर का है। उसके देखिए पाँच सौ रुपये का जो है एक सौ पचास इंटू छियासठ एम एम का है, रेड फूड का बना हुआ है और स्टोन ग्रे कलर का है। और दो हज़ार के नोट देखिए मजेंटा कलर का है जिसमें मंगलयान छपा हुआ है और एक सौ छियासठ इंटू छियासठ एम एम का है। तो देखिए सभी नोटों का मैंने बताया है कलर के साथ। देखिए तीनों चीज़ इतना ज़रूर याद रख लेना है, एक नोटबुक में अपने नोट डाउन कर लीजिए कि जो नोट है उसमें बना क्या है बैक साइड में। जैसे देखिए दस रुपया में सन टेम्पल कोणार्क का है, दो दो हज़ार रुपये के नोट में मंगलयान है, तो इसमें क्या बना है, उसके बाद उसका कलर क्या है और उसके डायमेंशन यानी कि साइज क्या है। तो इसको ज़रूर कॉपी में नोट डाउन कर लीजिए और उसको लगातार जो है रिवाइज करते रहिए। उसके देखिए क्वेश्चन है कि 2024 ओलंपिक खेलों की मेज़बानी कौन सा देश करेगा? तो दोस्तों फ्रांस करेगा, यानी कि पेरिस ओलंपिक होने वाला है। पेरिस इसका सही उत्तर होगा। तो पेरिस ओलंपिक होने वाला है 2024 में और 2028 का ओलंपिक होने वाला है लॉस एंजलिस में। लॉस एंजलिस अमेरिका में होने वाला है 2028 का ओलंपिक, ध्यान रखिएगा। तो 2000 जो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है 2024 का होने वाला है पेरिस फ्रांस में और 2028 का लॉस एंजलिस अमेरिका में। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जनवरी 2021 में गृह मंत्री अमित शाह ने किसके लिए सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम जो है लॉन्च किया है? तो देखिए कोयला खान इसका सही उत्तर होगा, यानी कि कोल माइंस के लिए जो है गृह मंत्री अमित शाह ने जो है एक सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम जो है यहाँ पर जो है लॉन्च किया था, क्योंकि इसमें बहुत देरी होती है कोयला खानों से, खानों से कोयला को निकालने में, बहुत जगह क्लियरेंस लेने पड़ते हैं, तो इसलिए सिंगल विंडो सिस्टम जो है लॉन्च कर दिया गया है फॉर द कोल माइंस। उसके देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि जालियांवाला बाग जो नरसंहार हुआ था वो कब हुआ था। बेहद ही दर्दनाक घटना भारतीय इतिहास में घटी है। तो 13 अप्रैल 1919 के दिन जो है इसका सही उत्तर होगा। तो 13 अप्रैल 1919 इसका बी इसका सही उत्तर होगा। अब देखिए यहाँ पर लोग बैसाखी सेलिब्रेट कर रहे थे और साथ ही साथ जो है सत्यपाल और सैफुद्दीन किचलू जो गिरफ्तार हो गए थे उनमें कुछ, उनके चलते कुछ विरोध भी हो रहा था। तो दो कारण बेसिकली था कि लोग बैसाखी सेलिब्रेट कर रहे थे जालियांवाला बाग में और सत्यपाल और सैफुद्दीन किचली, किचलू जो थे उनको गिरफ्तारी हो गई थी, तो उनमें जो है उनके चलते कुछ विरोध किया जा रहा था। तो इस बीच जो है जनरल डायर ने जो है गोलियां चलाने का आदेश दिया। तो इस वजह से जो है बहुत ही यहाँ पर दर्दनाक घटना घटी भारतीय इतिहास में। तो 13 अप्रैल 1919 के दिन था। और इसके चलते ध्यान रखिएगा दोस्तों, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने नाइटहुड की उपाधि भी वापस कर दी और कैसर हिंद की उपाधि गांधी जी ने वापस कर दी। दो इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, नाइटहुड की उपाधि रविंद्रनाथ टैगोर ने और कैसर हिंद की उपाधि महात्मा गांधी ने लौटा दिया। और इसके लिए जो है इसकी जांच करने के लिए हंटर कमीशन का गठन किया गया था। तो हंटर कमीशन का गठन जालियांवाला बाग नरसंहार को जो है जांच करने के लिए जो है बनाया गया था। तो दोस्तों पूरी मैंने अच्छे से आपको समझाने का प्रयास किया, आई होप आप समझ गए होंगे। तो वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिएगा और देखिए वीडियो को जितना शेयर कर सकते हैं करिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस रखिए। सो थैंक यू दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।